दोस्तों, आज की क्लास शुरू करने से पहले बात करेंगे एक बहुत ही बढ़िया नोटिफिकेशन की, एक रीसेंट नोटिफिकेशन यूपीएससी CSAT को लेके। CSAT जो शायद अपने आप में एक फियरफुल वर्ड बन चुका है 2023 के एग्जाम को देखने के बाद, लेकिन अभी भी कुछ लोगों को जो ये फियर से ओवरकम करने वाली फीलिंग जो आ रही है या फिर जो फियर से ओवरकम करना चाहते हैं एग्जैक्टली और 2024 में किसी तरह का फेलियर नहीं चाहते जस्ट because of CSAT, तो आपके लिए एक full fledge live workshop design की गई है जो कि ट्वेंटी थर्ड ऑफ दिसंबर को होगी। दोस्तों ट्वेंटी थर्ड ऑफ दिसंबर आप देख सकते हैं इवनिंग फाइव ओ क्लॉक ये वर्कशॉप होनी है, जिसके लिए आप रजिस्टर करवा सकते हैं और आप भी जान सकते हैं कि कैसे यूपीएससी CSAT जो आपका फर्स्ट स्टेप है to your journey becoming IAS officer, उसको कैसे आप अचीव करें और कैसे उसमें मैक्सिमम स्कोर लेके आप अपनी सक्सेस की तरफ बढ़ सकते हैं। तो आप इस CSAT की वर्कशॉप को जरूर ज्वाइन कीजिए। इसके लिए रजिस्ट्रेशन ओपन है, आप रजिस्टर करवा सकते हो और इसकी कोई कॉस्ट नहीं है, बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट है आपकी गाइडेंस के लिए। तो चलिए क्लास को स्टार्ट करते हैं और देखते हैं इंग्लिश के अंदर आज हमारे पास कौन सा कॉम्प्रिहेंशन है जो कि हमेशा रिलेटेबल टॉपिक्स में से हम पढ़ते आए, जो यूपीएससी आपसे पूछता है। तो आज के लिए टॉपिक आपके लिए है in India the current focus on the right to privacy. तो राइट टू प्राइवेसी पे बात होगी, पहली लाइन से थोड़ा अंदाजा आपको मिल रहा है, राइट। अब अगर क्वेश्चन को देखें दोस्तों, ऑप्शन आपके पास तीन है जो अजम्पशंस क्रिएट की गई, बट उनमें से तीनों में से मल्टीपल आंसर भी हो सकता है, ठीक है। जैसे कि आप देख सकते हो which of the above assumption is और आर वैलिड, ये आपके पास क्वेश्चन था। तो अगर क्वेश्चन को एक दफा गो थ्रू करें, कुछ अजम्पशंस गिवन है आपको, इन अजम्पशंस में से आइदर वन, टू और ऑल ऑफ these three आपके लिए ऑप्शन हो सकती हैं, बट अगेन ऑप्शन पर डिपेंडेंट रहना पड़ेगा कि तीनों ठीक होंगी, एक ठीक होगी या कोई भी दो ठीक होंगी, राइट। सबसे पहले लिखा गया state should have some institutions to ensure its appropriate role in digital society. कि स्टेट के पास अपना इंश्योर करना चाहिए, उनको मेक श्योर करें कि अपने कुछ इंस्टीट्यूशंस हैं जो कि ख्याल रखेंगे इस चीज का, उनके अप्रोप्रिएट रोल का डिजिटल सोसाइटी के अंदर, क्योंकि आपको पता है डिजिटल एरा चल रहा है जिसके ऊपर बहुत सारे जिसके बेनिफिट्स भी हैं, बहुत सारे उसके कॉन्स मतलब डिसएडवांटेजेस भी हैं। आप नेक्स्ट ऑप्शन देखें तो states should ensure that private parties do not violate the citizens right to privacy. दोस्तों आजकल आप देख रहे हो, ऑल्दो हम एआई की बात करें, एआई में भी बहुत सारी प्रॉब्लम्स हैं, बहुत सारे डिसएडवांटेजेस हैं। इसके अलावा अगर हम राइट टू प्राइवेसी की बात करें, सोशल मीडिया एप्लीकेशंस बहुत सारी हैं जिनके थ्रू हमारी डिटेल जो होती है पूरी की पूरी डिटेल शेयर हो जाती है, जिसका मिसयूज किया जा सकता है। तो उस मुद्दे पे बात हो रही है। थर्ड ऑप्शन गिवन थी डिजिटल इकोनॉमी वर्ड को बीच में लाया गया। Digital economy is not compatible with, कि कोई मेल जोली नहीं है विद the idea, किस बात के साथ, not violating the citizens privacy, कि इनका कोई रिलेशन नहीं है डिजिटल इकोनॉमी का इस बात से कि वायलेट ना हो सिटीजन्स की प्राइवेसी। तो देखते हैं Comprehension के अंदर हमारे पास क्या डिटेल थी जिसके थ्रू हम अपना आंसर लगा पाए। So let's go through the passage, let's quickly go through. So in India, the current focus on the right to privacy is based on some new realities of the digital age. अब डिजिटल एज जैसे जैसे लोगों, अब देखें दोस्तों कि इंप्रूव हो रही है, तो वैसे वैसे ही जो राइट टू प्राइवेसी है उसका भी खतरा बढ़ रहा है और उस पर बातचीत ज्यादा बढ़ रही है, ठीक है, कि जो अब राइट है आपका, प्राइवेसी आपकी बनी रहे। A right is a substantive right only if it works in all the situations. इसका मतलब होता है कि उसके अंदर कुछ सब्सटेंस है, राइट ओनली, ठीक है, तभी ठीक है if it works in all the situations. कोई मर्जी तरह की सिचुएशन हो जिसमें हर एक चीज कंसिडर हुई डिजिटल एज के साथ रिलेट करके, कैसी भी सिचुएशन हो और किसी भी पर्सन के लिए ये चीज एप्लीकेबल हो, ठीक है, ऐसा नहीं कुछ चुनिंदा लोगों के लिए ऐसा होगा, हर एक पर्सन के लिए जो सिटीजन है कंट्री का। A right to free expression for an individual about her exploitation, जब एक्सप्लॉइटेशन होती है तो उसमें बात हुई राइट टू फ्री एक्सप्रेशन की। फॉर इंस्टेंस, एग्जाम्पल के तौर पे अगर ये राइट की बात करें हम तो is meaningless, is meaningless without actual availability of security. अगर सिक्योरिटी नहीं होगी, एक्चुअल में अवेलेबिलिटी नहीं होगी, तो इस राइट का कोई फायदा नहीं है। अब कैसी सिक्योरिटी? वो सिक्योरिटी that guarantees, जो गारंटी करती है that private force can not be used to thwart this right, कि जो प्राइवेट फोर्स है, प्राइवेट इंस्टीट्यूशंस हैं, प्राइवेट ऑर्गेनाइजेशंस हैं, या प्राइवेट कोई भी हम फ्रॉड की, किसी भी फ्रॉडुलेंट एक्टिविटी की बात करें, तो इस राइट को वो थ्वार्ट ना कर सकें, इसको बांध ना सकें, इसको रोक ना सकें। The role of the state therefore, अब बात हुई रोल ऑफ द स्टेट की, is not just to abstain from preventing rightful free expressions. सिर्फ ये नहीं है कि वो दूर रहें, बच के रहें, they should stay away from preventing, रोकने से राइटफुल फ्री एक्सप्रेशन को, लेकिन इसके साथ साथ टू एक्टिवली इंश्योर, वो एक्टिवली ये बात को इंश्योर भी करें, मेक श्योर भी करें that private parties are not able to block it, कि प्राइवेट पार्टीज इसको ब्लॉक भी ना कर सके। अब दोस्तों आखिरी लाइन देखें तो आखिरी लाइन तो बहुत ही ज्यादा रिलेटेबल अगर हम देखें, states should ensure that private parties do not violate the citizens right to privacy. तो सेकंड तो 100% करेक्ट है, ठीक है। चलो मुझे फर्स्ट भी लग रहा है या थर्ड भी लग रहा है, लेकिन सेकंड एक बार मुझे सामने आया, सेकंड एकदम सेट किया, तो मैं सेकंड पे काम अगर करना शुरू करूं तो देखिए या तो आपके पास ऑप्शन डी है, ठीक है, कि सेकंड तो करेक्ट इसमें होगा, इसके अंदर सेकंड नहीं है तो ये ऑप्शन एलिमिनेट हो जाएगा, ये ऑप्शन भी एलिमिनेट हो जाएगा, सेकंड इसके अंदर भी है। दोस्तों आपको बस इंश्योर इतना ही करना है कि सेकंड तो करेक्ट है ही, ठीक है, बस इतना अगर श्योर कर लें कि अगर फर्स्ट करेक्ट है तो ऑप्शन ए आंसर आ जाएगा, अगर फर्स्ट करेक्ट नहीं है तो option D is the only option which is correct, right. तो फर्स्ट को पढ़िए जरा। अब आपके माइंड में शायद सवाल आ रहा हो कि थर्ड क्यों इनकरेक्ट है या थर्ड ऑप्शन में एलिमिनेट हो गया, हमने तो अभी पढ़ा ही नहीं है। पढ़ा, डेफिनेटली पढ़ा, लेकिन कहीं पे श्योरिटी लेवल कम भी हो, जहां पे आप श्योर हैं उसके हिसाब से ऑप्शंस पे जाइए, ऑप्शंस फटाफट से एलिमिनेट हो जाएंगे और डेफिनेटली वो चीज गलत ही होगी। आप खुद पढ़िए। यहां बात हुई डिजिटल इकोनॉमी की कि वो कंपैटिबल नहीं है। पहली बात तो डिजिटल इकोनॉमी की बात पूरे पैसेज में एक्सप्लिसिटली कहीं भी नहीं की गई, राइट, तो ऑप्शन डेफिनेटली गलत हो जाती है। अब फर्स्ट ऑप्शन क्या था? State should have some institutions to ensure its appropriate role in a digital, digital society. Definitely दोस्तों देखो पीछे क्या बात हुई थी, there must be a security, यहां पे लाइन पढ़े अगर, there availability of security that guarantees that private force cannot be used to thwart this right. The role of the state therefore is not to just abstain from preventing rightful free expression but also to actively participate. मतलब स्टेट इस चीज को इंश्योर करे किसी तरह की भी उल्लंघना ना हो और उसका अप्रोप्रिएट रोल क्या है वो रोल भी मेंशन किया गया। ऑब्वियसली ऑप्शन फर्स्ट भी आपका करेक्ट हो जाता है यहाँ पे। तो दोस्तों आंसर क्या आएगा, option A not option D. D में भी सेकंड था, ए में भी सेकंड था, बट फर्स्ट ऑप्शन भी आपकी करेक्ट थी, इसलिए हम जाएंगे ऑप्शन ए के साथ, नॉट डी, राइट। आप मुझे बताइएगा अगर आपको कोई डाउट हो, कमेंट बॉक्स में आप डाल सकते हैं। इसके अलावा अगर आप मुझे बताना हो कि आपका क्वेश्चन ठीक हुआ या नहीं तो डेफिनेटली बताइएगा, ठीक है। मुझे बहुत अच्छा लगता है जब आप मुझे बताते हैं एक्टिवली पार्टिसिपेट करके कि आपने भी साथ साथ सॉल्व किया और आपका आंसर करेक्ट हुआ या इनकरेक्ट हुआ, राइट। इस पे तो बातें हमारी चलती ही रहती हैं। मैं फिर से याद दिला दूं कि ये जो स्पेशल वर्कशॉप आपके लिए डिजाइन की गई है ट्वेंटी थर्ड ऑफ दिसंबर को, इसके लिए आप रजिस्टर करवा सकते हैं अपना नाम। बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट वर्कशॉप है, कोई इसका प्राइस नहीं है, बट जो ये गाइडेंस होगी ये प्राइसलेस होगी। कैसे आप सीसेट को डेफिनेटली क्लियर कर सकते हैं, राइट, जो हमारे मास्टर मेंटोर विकास दहिया सर के साथ होगी। नाउ एक और इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन दोस्तों, हमारा बैच फोर सीसेट का बहुत प्यार दिया आप लोगों ने, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंस दी। सीसेट कोर्स हमारा बहुत ही बढ़िया चल रहा है और काफी स्टूडेंट इससे ऑलरेडी बेनिफिट ले चुके हैं और बहुत सारे लोग हमारे साथ जुड़ के बेनिफिट ले भी रहे हैं। तो बैच फोर इसलिए काफी टाइम से लॉन्च हो चुका है। अभी रिसेंटली हमारा जो बैच थ्री क्लोज हुआ, बैच फोर स्टार्ट हुआ, इसमें भी काफी एनरोलमेंट्स हो चुकी हैं। अगर आप भी इंटरेस्टेड हैं बैच फोर के लिए एडमिशन करवाने के लिए तो आप एडमिशंस ओपन है, आप कांटेक्ट कर सकते हो हमसे और किसी भी तरह के डाउट के लिए आप कमेंट बॉक्स में मुझे बता सकते हैं। ठीक है, बाकी अपना ख्याल रखिए, सैटरडे रेडी रहिएगा ट्वेंटी थर्ड ऑफ दिसंबर को वर्कशॉप के लिए लाइव, और रोज इस तरह से डेली वीडियो सीरीज के थ्रू हम आपके सामने ऐसे ही आते रहेंगे और आपकी हेल्प करते रहेंगे। ठीक है, अपना ख्याल रखिए और तैयारी अच्छे से करते रहिए। Thank you very much, जय हिंद।